तो हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू मैं चैनल तो आज मैं आप लोग के लिए एक और प्रोड़क्ट का रिव्यू लेके आई हूं तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि आपको इसी चैनल पर मिलेंगे तो अपने आपको प्रोड़क्ट का रिव्यू शेयर करने वाली हो वह है एंफाम का डर्मावी यूरिया हाइड्रेशन हीलिंग लोशन वह बता देती हूं यह लोशन ड्राय स्कीन के लिए होता है एक्स्ट्रीमली ड्राय स्कीन होती है जिनकी समझ रहे होंगे जो लोग जिनकी ड्रा पर से उतरती है मतलब डैड स्कीन उतर रही होती है वह कुछी जीब सी इनकी स्कीन की कर्डिशन होती है यह उनके लिए यूज होता है और क्रैक हील्स के लिए भी यूज होता है तो मैं आप लोग आज इसका डिटेल रिव्यू दूंकि कि यह प्रोड़क्ट इसकाबिल है विडियो को सब्सक्राइब मर प्रोड़क्ट क करते हैं तो प्रोड़क्ट की क्य disp남 र्रूंक Communist करatे उघ्राइब आपकी स्कीन को सूट भी करेगा के नहीं करेगा और कुछ चीज़ें तो ऐसे लिखी होती है कि मतलब यह इन कामों करें लेकिन वह काम प्रोडक्ट करते ही नहीं है तो फिर कोई फाइदा नहीं होता हमारे पैसे वेस्ट हो जाते हैं तो इसलिए मैं तो जब भी कोई प्रोडक्ट मुगाना होता है मैं भी रिव्यू बहुत देखती हूँ अथिफरस पलिए चेप्याई इसका दक सफ तथक्ट्भ हैं तो हैं उह जाते हैं टेकश्च्चर बहुत ही क्रीमि टेक्स्ट्चर आप भी ड्राइवेश्ग को इसोना काम किया क्या क्या करता हैं अच्छा दे लगर का इसे लिख 2020-2011-2011-27-2011-2013- er S Intensive Moisturizing for Cracked, Heal and All Other Dry, Itchy, Flaky Skin Condition Hydrates and Heal Dry Skin Gently Exfoliate Rough Skin ड्राइय स्कीन का रिए ये इशू होता है कि और उनके ड्राइय स्कीन उपर बनती जाती है बनती जाती है इस वजह से बुखत सारे मसले शुरू होते हैं स्कीन के तो आपने जब भी को dry skin के लिए moisturizer पर चेस करना है तो आप लोगों ने देख लेना है कि एक तो ना वो होना ऐसा चाहिए कि उसमें fragrance नहीं होने चाहिए दूसरा कि वो आपकी skin को exfoliate करता हो यानि कि dead skin को हलका हलका remove करता हो तो ये lotion उसले हाथ से बहुत ही best है ना इसके इंदर fragrance है ठीक है और ये आपकी skin को exfoliate भी करता है आपकी skin को deeply moisturize भी करता है और मैं इसको क्यों use क्यों क्यों क्योंकि मुझे eczema की problem है मैं इसलिए moisturizer को use करती हूँ और इसको मैं अपने उनी एरिया पे लगाती हूँ जहां पर मुझे eczema का मसला है यहां पर जहां पर मुझे ड्राइ पैचिस बने हुए है यहां फिर जहां पर मुझे इचिंग होती है तो उन एरियास पे मैं इस lotion को use करती हूँ तकरीबन इसको मैं आदा यूज कर चुकी हूँ इसके बाद मैं आप लोग साथ review शेयर कर रही हूँ प्रोड़क्ट बहुत अच्छा है बहुत कमाल का है मतलब आपके पैसे वसूल हो जाएंगे अगर आप इसक का मसला है और इच्जीमा का मसला है वहां पे आपने इसको इसको कर लेना है आप लोग नोटिस करेंगे कि आइस्ता आइस्ता आपकी स्किन की ड्राइनस हतम होनी शुरू हो जाएगी थोड़ी से आपको जलन भी हो सकती है जिनको जादा स्किन की स्वेर कंडिशन है उनको होगी जिनकी सिर्फ ड्राइ स्किन है जिनको एक्जीमा या स्रॉइसस है उनको हलके लकी जलन हो सकती है उसके बाद तीन-चार मिंट में आपका ये स्किन नॉर्मल होने लग जागी और आपके स्किन को अच्छे सही हाइडरेट कर देगा को आप अपनी क्रैक्ट हील्स पर फटीवी एडियों पर भी इस्तमाल कर सकते हैं और जहां पर भी आपको ड्राइनस का इशू है रफ स्किन है कुछ भी है आप लोग इसको यूज कर सकते हैं प्राइस पिसकी बहुत ही रिजनेबल है वन थाउजन रुपीस का ये मैंने पर्चेस किया है आपको एजीली ओन या लगी है के नहीं लगी तो सील होती है बोटल जब आप एक दफा उपन कर लेंगे तो इसको सिक्स मंथ की अंदर यूज भी करना है कुछ प्रोड़क्स होते हैं जो के एक्सपायर हो जाते हैं जो कि आपको उस पर लिखावा होता है कि इतनी देर में आपने यूज करने तो अगर आप लोगो मेरा रिव्यू अच्छा लगा हो तो आपने मेरी वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताके और बहुत सारे प्रोड़क्स के रिव्यूज में आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ थैंक्यू फर वाचिंग